तो ये जो कलरफुल लुक है, क्या आप अपने videos में भी ये लुक अचीव कर सकते हो? जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ one of the most anticipated teaser की, Pushpa 2 The Rule. आज उसी के बारे में बात करेंगे, stay tuned. तो video के शुरुआत में ही बोल देता हूँ कि मेरा इरादा सिर्फ टेक्निकल या एस्थेटिक चीज़ों के बारे में बात करना है। मैं यहाँ पे किसी के इमोशंस या सेंटिमेंट्स को हर्ट नहीं करना चाहता। And when we look at the teaser, तो teaser एक्चुअली शुरू होता है कलर से। एक जो होली का कलर ब्लास्ट होता है वहाँ से शुरू होता है। एंड थ्रू आउट the teaser, मतलब जो पूरा ये चीज़ है, जो ये पूरा एक्सपीरियंस है, that is a very colourful extravaganza. But यहाँ पे जो कुछ भी हम लोग देख पा रहे हैं ना, ये कोई भी यहाँ पे कोई एक्सीडेंट नहीं है। Everything is planned and everything is intentional. देखिए, the beauty of the teaser is not the chaos, it's the harmony in the chaos. मैं क्या बोलना चाहता हूँ पता है, जैसे कि अभी अगर हम लोग ये कलर व्हील को देखेंगे तो आप लोगों में से बहुत लोगों को पता होगा the teal and orange concept. मतलब ये दोनों ऐसे ऑपोजिट, मतलब कलर व्हील में ऑपोजिट डायरेक्शन में आते हैं ये दोनों कलर, और ऑपोजिट कलर्स को अगर आप मिला के चीज़ों को बनाओगे ना तो चीज़ें ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहती है। इसीलिए टील ऑरेंज करके एक Instagram में पूरा एक ट्रेंड भी चला था, राइट। बट अभी देखिए, अभी यही टील, ये एक रूल हो गया, राइट, कि teal and orange works best, ऐसा एक रूल है। But rules are meant to be broken. तो बेसिकली क्या होता है कि जब आप टील एंड ऑरेंज लुक को लेते हो और उसका सैचुरेशन जब आप बहुत बढ़ा देते हो तो teal becomes bluish and orange become reddish. और यहाँ पे इस teaser में उसी रूल को ब्रेक करके इस teaser के पूरे कलर कॉन्सेप्ट को लिया गया है, या फिर जितने सारे पोस्टर्स अभी तक रिलीज हुए हैं उन सबका जो कॉन्सेप्ट है that is blue and red. And of course मुझे लगता है कि इस मूवी में ये जो कलर स्कीम है ये हमारे भगवानों से ही लिया गया है। बट मैंने पूरा कॉन्टेक्स्ट समझाया कि क्या ओरिजिनल है, फिर कहाँ से ट्रेंड बनता है, this and that. अब एक चीज़ होती है ग्राफिक डिजाइनिंग में, जो मैंने बोला ना कि rules are meant to be broken, but rules को ब्रेक करने के लिए आपको रूल्स जानने पड़ेंगे, राइट। और जब आप इस प्रोफेशन में आओगे ना, जब आप ऐसा कोई काम करने लगोगे, then rules तो छोड़िए, बहुत सारे लोग ना आपके ऊपर लॉ डालेंगे कि आपको ब्रांड गाइड मिलेगा, आपको ये मिलेगा, अजीब तरह का ब्रीफ मिलेगा, this and that, मतलब बहुत सारे चैलेंजेस आपको डे टू डे लाइफ में मिलेंगी। बट मैं जो सबको बताता हूँ, मेरी टीम को बताता हूँ, या फिर जितने सारे लोगों से मैं मिलता हूँ इस फील्ड में, I try to tell them कि देखिए, it's very easy to complain, right. मतलब आप कंप्लेन करके, मतलब जो होता है ना कि नहीं हो सकता है या फिर this will not work, वो चीज़ बोल देना बहुत ईजी है। जैसे कि अगर इस teaser के बारे में आप कोई भी यूट्यूब में video ले लीजिए, या फिर जो न्यूज़ पोर्टल्स होते हैं, मैगजीन्स होते हैं, जो जितना सारा डिस्कशन हो रहा है इस teaser को लेके, हर कोई यहाँ पे ना बोल रहा है कि blue and red, blue and red, blue and red, which is right. But As a creative person, as a person who is behind everything, आपको पता होना पड़ेगा कि ब्रीफ, देखिए अभी जब इस चीज़ के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे ना तो ब्रीफ वही आएगा आपको कि ब्लू एंड रेड से हम लोग ट्रेलर को बनाएंगे, बट इस ट्रेलर में जितना ब्लू एंड रेड है उतना ही येलो कलर भी है। जैसे ये सारे yellow lights, yellow shades, but yellow dim हो जाता है। तो बेसिकली मैं ये बोलना चाहता हूँ कि देखिए when the team was working ना, जब सिनेमाटोग्राफर ने इस सीन को डिज़ाइन किया तो उन्होंने येलो लाइट को भी उतना ही अच्छे से इस्तेमाल किया जितना ब्लू एंड रेड को किया, बट उनको ये पता था कि जो ब्लू एंड रेड है that is the hero of it. और मैं जो बोला ना कि एवरी डे आपको बहुत सारे चैलेंजेस मिलेंगे, वहाँ पे भी आपको लगेगा कि आपके हाथ बंधे हुए हैं, बट अपने साइड से आप कुछ ऐसा करो जो ओवरवेलमिंग ना लगे, सटल हो, but it keeps things working. मतलब आपको लगता है कि नहीं यार ये ब्रीफ, ये लोगो इतना बड़ा होगा तो मज़ा नहीं आएगा, लेकिन फिर भी आपने वहाँ पे कुछ ऐसा कर दिया, कुछ इतना टेस्टफुली किया कि whatever the brief is you made it sellable, मतलब आपने उसको प्रेजेंटेबल बनाया। ये बोल के बताना बहुत uh, मुश्किल होता है, बट यहीं पे ही ना एक्सपीरियंस प्रो जो थोड़े एक्सपीरियंस नहीं होते या फिर नए graphic designer कोई भी, यही यहीं पे ही चीज़ आता है कि आपको क्या मिला, आपने अपने से उसमें क्या डाला एंड क्या आउटपुट निकला। जो चीज़ मैंने वीडियो के शुरुआत में बोला था कि क्या ये लुक आप अपने videos में, अपने फुटेजेस में ला सकते हैं, so the answer is yes and no. तो बेसिकली क्या होता है पता है कि आ, जो हम लोग बोलते हैं ना कि DI, कि DI में कलर ठीक कर देंगे, DI में सब कुछ पॉसिबल है, this this and that. So DI का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है डिजिटल इंटरमीडिएट। अभी DI के ऊपर यूट्यूब में बहुत सारे डिटेल वीडियो है, मैं उतने डिटेल में नहीं जाऊंगा, मैं बेसिकली आपको बता देता हूं कि DI क्या होता है पता है कि जब मूवीज़ फिल्म्स में बनती थी वहाँ से डिजिटल बनाने का जो कन्वर्जन प्रोसेस है उसको DI बोला जाता है। और DI का एक पार्ट होता है कलर करेक्शन, और कलर करेक्शन ना आप मैं जैसे करते हैं मूवीज़ का भी कलर करेक्शन वैसा ही होता है, बट आप और मैं एक स्टैंडर्ड प्रोसेस से कलर करेक्शन करते हैं, लेकिन मूवीज़ के लिए ना एक अलग, मतलब बहुत लेंथी और बहुत डिटेल एक प्रोसेस होता है। It's a departmental work, it's not like कि एक बंदा बैठ के वो चीज़ कर रहा है। अभी जैसे कि अगर आ, हर मूवी का एक कलर पैलेट डिसाइड होता है, राइट, और हर सीन का एक इंडिविजुअल कलर पैलेट डिसाइड होता है कि स्किन टोन ऐसे रहेंगे पूरे मूवी में, स्काई ऐसा दिखेगा, green will be this much green, ये शेड ऑफ ग्रीन। तो अभी क्या है कि जब DI के लिए DI में जाता है, कन्वर्जन जब होता है तो कलर करेक्शन भी होता है वहाँ पे, बट जो डिपार्टमेंट होता है कलर करेक्शन का, वो डिपार्टमेंट मेक श्योर करता है they like select if necessary, they select everything और उसको उसके हिसाब से कलर चेंज करेंगे, लाइटन करेंगे, डार्कन करेंगे, ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट को एडजस्ट करेंगे। ईच सीन सेपरेटली एक वर्क फ्लो के थ्रू जाएगा। तो it's easier for movies, मतलब जब मूवी को उस प्रोसेस में डाल दिया जाता है ना, तो ऐसा कलर करेक्शन अचीव करना बहुत ईजी होता है। जैसे कि देखिए फॉर एग्जांपल यही सीन अगर हम लोग ले लेंगे तो इस सीन में देखिए ब्लू लाइट है एंड रेड लाइट है, और यहाँ पे देखिए एजेस में ना जब ब्लू लाइट और रेड लाइट एक साथ आ रहा है तो आपको पता है कि रियल लाइफ में जो लाइट ब्लेंडिंग होता है it doesn't behave like this, इतना शार्पली वो बिहेव नहीं करता है। बट यहाँ पे जब हम लोग एजेस में देखेंगे ना तो ब्लू एंड रेड का जो सेपरेशन है that is like एकदम क्रिस्प एंड क्लियर, जो कॉन्ट्रास्ट हम लोग को देख के अच्छा लगता है। ये रियल लाइफ में नहीं होता है, ये कोई कैमरा भी कैप्चर नहीं कर सकता। तो उन्होंने लॉग फुटेज कैप्चर किया है एंड then DI में जाके उन्होंने ब्लू को जितना अलग से इन्हेंस करना चाहिए उतना अलग से इन्हेंस किया, रेड को जितना अलग से इन्हेंस करना चाहिए अलग से इन्हेंस किया करके ये ट्रीटमेंट मूवी को मिला है, Teaser को मिला है। और मैंने इसीलिए बोला कि आप नहीं कर पाओगे क्योंकि this is very time taking and a very long detail process. अगर आप एक इंडिविजुअल हो जो एक फुटेज को लेके इतना टाइम एंड पेशेंस के साथ काम कर सकते हो then you can achieve this look. But more और लेस इस हिसाब से DI करना एक जन के लिए will be very time taking. And of course सब कुछ पोस्ट में नहीं होता है, जैसे कि मैंने बोला कि ब्लू लाइट भी था, रेड लाइट भी था, तो उन्होंने सेट को भी उसी हिसाब से डिज़ाइन किया। मतलब nothing against set designers and art directors in the movie, in the presentation, but DI and everything मिलके ये चीज़ अचीव करते हैं, वो भी frame by frame. And I am sure कि जो DI का चेकलिस्ट होगा उसमें ये जो Teaser है, ये जो फुटेज है, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट मार्क्ड होगा कि ये सीन जो होगा, ये सीक्वेंस हम लोग को DI में एकदम फाड़ देना है, कमाल करना है। I am sure उनके चेकलिस्ट में ये प्रायोरिटी में रहेगा। अगर आप इस फील्ड से नहीं हो तो आपको लग रहा होगा कि भाई इतना ओवर थिंकिंग कौन करता है, इतना इतना सब कुछ कौन देखता है। But if you are from this field तो आपको पता होगा कि there are meetings, मतलब इन सारे चीज़ों को ही डिस्कस करने के लिए कॉन्फ्रेंस रूम्स में मीटिंग्स होती है क्रिएटिव पीपल्स के बीच में, and then few decisions are made. So discussing these things are silly and not silly at the same time. फिर शूटिंग के टेक्निकलिटी के बारे में बात कर लेते हैं। जैसे कि देखिए अभी Allu Arjun is the character here, he is playing a character here, and ये जो पूरा शॉट है, जो obviously this is this shot is the teaser basically, ये जो पूरा शॉट है ना, इसमें सिर्फ अल्लू अर्जुन एक्टिंग नहीं कर रहे। कहने का मतलब है कि अल्लू अर्जुन का जो कैरेक्टर है, पुष्पा जो है, that is the character in the teaser in this shot. But सिर्फ वही नहीं, जो कैमरा है that is also a character. मतलब I am sure ये बहुत सारे रीटेक्स लिए गए होंगे इस सीन को, क्योंकि कैमरा जिस हिसाब से मूव होता है, पैर से आके कैमरा मूव होके हाथ से एग्जैक्टली उसी पोजीशन को दिखाना एंड then face reveal, ये चीज़ obviously the cameraman is also acting as a character in this shot, and both इन दोनों के हारमोनी से, उन दोनों के सिंक से ये शॉट इतना अच्छा हुआ है। And of course this is high speed, तो it must have been very difficult for Allu Arjun also and for the cameraman also, but it came out really nice, मतलब बहुत अच्छे से एग्जीक्यूट किया गया है। And of course the BGM, अभी BGM के इंपॉर्टेंस के बारे में मैंने बहुत सारे videos बनाए, बहुत सारे टॉपिक में मैंने डिस्कस किया है कि बीजीएम कैसे ऐसे मूवीज़ में मतलब it does the job what it requires और बहुत अच्छे से पूरे सीन को बांधता है एक्चुअली बीजीएम। इन जैसे टीजर्स या फिर ऐसे सीन्स में बीजीएम का जो रोल होता है। और पता है मैंने ना जब एक पोस्ट डाला था अपने इस वीडियो के ऊपर मेरे कम्युनिटी में, तो वहाँ पे मुझे कमेंट दिखा था, ऐसा लिखा हुआ था कमेंट में कि अगर यही सेम चीज़ बॉलीवुड का कोई एक्टर करता तो सब लोग मजाक उड़ाते, लेकिन साउथ ने किया तो सब चलता है। बट देखिए मैं उस चीज़ से ना थोड़ा सा डिसएग्री करूँगा, इसीलिए मैं डिसएग्री करूँगा क्योंकि देखिए हर चीज़ का एक मैच्योरिटी, एक पीक लेवल होता है, राइट। और मुझे ऐसा लगता है कि बॉलीवुड ना उस लेवल पे अभी है, मतलब कि वो अभी सीलिंग को हिट कर रहा है। कहने का मतलब यह है कि देखिए बॉलीवुड जो है, अपना हिंदी फिल्म इंडस्ट्री जो है, उसमें आप सोचिए मतलब जनरेशन अभी मतलब थर्ड जनरेशन के भी फोर्थ जनरेशन अभी आके वहाँ पे वो चीज़ कर रहे हैं, तो उनका ना हर चीज़ ऐसे प्रिटेंशियस हो जाता है। अगर आप आ, हिंदी मूवीज़ के जो बड़े बड़े डायरेक्टर हैं, प्रोड्यूसर्स हैं, एक्टर्स हैं, उनके अगर आप इंटरव्यूज़ को देखोगे ना, उनके इंटरव्यूज़ में ऐसा लगता है कि मूवीज़ आर लाइक कार्स। जैसे अगर आप कार के रिव्यू देखोगे ना, तो कार के रिव्यूज़ में कैसा होता है कि इसमें ये है, वो है, ये है, वो है, ये हो सकता था, ये नहीं है तो इसको हटा सकते थे, ऐसा रिव्यूज़ में ऐसा बात करते हैं, राइट, कार के रिव्यूज़। अगर आप हिंदी मूवीज़ के जो दिग्गज होते हैं उनके अगर आप इंटरव्यू देखोगे ना, तो आपको लगेगा कि मूवीज़ में भी ना वो लोग वैसे ही बात कर रहे हैं कि अच्छा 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 that trope की ऐसा ऐसा ये वाला। तो Conviction जो है, Conviction मेरे को कहीं ना कहीं पे थोड़ा सा लैक लगता है। बट uh, जो रीजनल मूवीज़ हैं, स्पेशली जो movies out of passion, out of love से बनाई जाती है, या फिर जिनको देख जिनके बारे में people are sure and short, उनमें ना एक अलग सा Conviction दिखता है। एंड Conviction के बारे में मैंने अपने चैनल में बहुत सारे videos में अलग से बात की है कि when you know you are doing something good और उस चीज़ पे जब आपको बिलीव होता है, you are not just doing it for the sake of doing it, तो वो जो प्यार है ना वो दिखता है। अभी I think Hindi movies में Ram Gopal Varma is a very good example. When he was making like his classic movies, तो उस टाइम पे ही हैड द Conviction. जैसे ही उनका Conviction हटा ना, उनका क्वालिटी भी लो गया। सो रीजनल मूवीज़ मतलब साउथ इंडियन मूवीज जो हम लोग, जिनको हम लोग अभी इतना सेलिब्रेट कर रहे हैं, अगर उन्होंने भी अपना Conviction खो दिया ना, then it will be gone. मतलब फिर ऐसा कमाल नहीं कर पाएंगे जैसा वो लोग बैक टू बैक अभी कर रहे हैं। और अभी भी मतलब जिन मूवीज़ में Conviction नहीं होता है उन मूवी वो सारे मूवीज़ नहीं चलती हैं, जो कॉपी होता है या फिर they are trying really hard to be cool. मैंने पहले भी बहुत सारे अपने videos में बोला था ये चीज़।
तो वही वाली बात है कि मुझे ऐसा लगता है कि जो Conviction है that translates through through screen, translates through actors portrayals, तो वो चीज़ हमें अच्छी लगती है, ऐसा मुझे लगता है। और ये चीज़ मैं क्यों बोल रहा हूँ पता है, जो Conviction के बारे में बात किया कि अगर आप Pushpa 2 के अगर पोस्टर्स को देखोगे अभी अभी तो मतलब ठीक है हीरो शॉट वाले पोस्टर्स आ रहे हैं, बट बहुत दिन पहले एक पोस्टर आया था जहाँ पे ये वाला बेसिकली कि सिर्फ हाथ दिखाया है पुष्पा का और वहाँ पे जो छोटी उंगली होती है उसका नाखून लंबा है। देखिए ये बहुत एक इंपॉर्टेंट चीज़ है क्योंकि मैंने पढ़ा इसके बारे में कि आंध्र प्रदेश में पहले एक ऐसा ट्रेंड था, ट्रेंड मतलब क्या एक मान्यता थी कि जो अमीर लोग होते हैं ना उनके छोटे उंगली का जो नाखून होता है वो लंबा होता है। बेसिकली द आइडिया इज़ अगर आप लेबर क्लास के हो, अगर आप छोटे क्लास के हो तो आपको फिजिकल लेबर ज़्यादा करना होता है, राइट। आप ईंट उठा रहे हो, ये करो, मेहनत कर रहे हो, तो मेहनत करने वाला बंदा मतलब फिजिकल मेहनत करने वाला बंदा हाथों के नाखूनों को लंबा नहीं रख सकता। So if you are beyond that, अगर आपके पास लोग हैं जो आपके लिए वो मेहनत करेंगे, then you can have like long nails, right. तो लॉन्ग नेल्स प्रॉस्पेरिटी दिखाती थी। तो ये जो हिडन मीनिंग है, ये जो चीज़ है, इसको एक पोस्टर में कन्वे करने के लिए हिम्मत चाहिए। I am sure यही पोस्टर, यही डिस्कशन अगर बॉलीवुड हिंदी मूवी में अगर होती ना, then they would have tried to play safe कि अरे यार बहुत इनसाइड है, इतना नहीं करते, लेट्स मेक समथिंग जेनरिक जो बहुत सबको मतलब ज़्यादातर लोगों को समझ में आए। तो ये डिस्कशन बनता ही नहीं। यहाँ पे क्या है कि उन्होंने एक स्टैंड लिया, आ, उन्होंने अपने ऑडियंस के लिए एक चीज़ बोला और we are discovering and we are talking about it. तो मैं उस चीज़ के बारे में बोल रहा हूँ। ये जो हिम्मत है, ये जो रिस्क है, इसको लेने के लिए Conviction चाहिए। And Allu Arjun as an actor, he is known for making absurd things look very normal,
చేసింది ఎవడో చెప్పు.
और उनका पूरा स्टारडम इन्हीं सारे चीज़ों पे बेस है, इज़ जस्ट माई ओपिनियन. तो आप लोग बताइए कि आपको ये Teaser कैसा लगा, आप लोग बताइए कि आपको मेरा ये ब्रेकडाउन कैसा लगा, मेरा ये वीडियो कैसा लगा। अगर आपको अच्छा लगा then please hit the like button, don't forget to subscribe if you want to see more videos like this. This is Shamim, you watching KibaKibi, see you in the next video.